येर स्टूडेंट्स आज अपना 10th क्लास दी शीट नंबर 7 करन जा रहे हैं त्या नाल देखो एच हेगा day 24 दा how many maximum zeros एक क्यूबिक पोलिनोमिल have एक तिन का तिब पर दियां किनियां सिफ्रा हो सक दियां क्यूबिक पोलिनोमिल दियां देखो पहला आपका कित्ता हो येदा नाल दे उसको पहला वाली वीडियर मदल दस्यां सिगा जिन्नी ओदी का आथ हुंदियां ओन्नी अपमा शिफ्रा हुंदियांने maximum मतलो क्यूबिक दे किनियां होसा दे maximum 3 अगला देखो अगे है अपने देखो find the maximum zeros of the polynomial देखो एक केडी step दी केशन ना की step दी polynomial हा quadratic क्योंकि एकसी का आथ किनियां अपने कोल 2 मतलो इदे maximum zeros किनियां होंगे अपने कोल 2 अगला देखो do you know for quadratic polynomial addition of zeros addition of zeros दा formula की हुंदा अपने कोल minus coefficient of x upon coefficient of x दा square ठीक है जी शिफ्रां दा जोड कीदे ब्राबर हुंदा minus x दा गुनाक बट x square दा गुनाक x दा गुनाक x दा गुनाक मतलब हाँ देखो मुरे x square हाँ फिर अपने को 4x ने ठीक है x square दा गुनाक की ना जिन्हों x square ना गुना हो रही है 3 x दा कुनाक कीना अपने कोल minus दे 4 है दे वीच ते constant term कीनिया 7 ठीक है जी एदना चकने अपने बाद वीच दस दी है पिला फार्मला देख लो चिफ्रा दी गुना दा फार्मला की है product of zeros cost and term but a coefficient of x दा square हुं देखो अपने की केशन गीवन है एदा पकड़ना है find the sum and product of the zeros देखोते हैं पिला पकड़ दें sum जोड की फार्मला सी जी अपने कोल minus coefficient of x minus coefficient of x minus x दा coefficient कीना अपने कोल minus दे 4 बटा coefficient of x दा square हो कीना अपने कोल 3 मतलब sum of zeros कीना आगे अपने कोल 4 by 3 ठीक है जी अगे करना अपने product product दा फार्मला की सीगा अपने कोल cost and term cost and term कीना अपने कोल 7 बटा coefficient of x दा square हो कीना अपने कोल 3 मतलब product of zeros कीना आगे अपने कोल 7 by 3 अगला देखो एदे बिच वे अपने find the sum and product of zeros एदे बिच वे अपने sum ते प्रड़क्ट करना लाव फार्मला सम दा की सिगा जी, माइनस, कॉफिशेंट ओफ एक्स, देखो किना अपने कोले दे वीच, 6, प्लास दे, बटा कॉफिशेंट ओफ एक्स ता स्केर, जिदेनल कुछ नी कीप ओने अपा, 1, मतलब सम किना आगे जी, अपने कोल माइनस दे, 6, अगे देखो, अग किना अपने कोल माइनस 3, बटा कॉफिशेंट ओफ एक्स दा स्केर, 1, पीदी वैली की नी आगे जी, अपने कोल माइनस दे, 3, अगे देखो, अगला कोश्चन है अपने कोल, दे 26, if you know, सम मैं प्रड़क्ट ओफ जीरोज ओफ क्वाडिटिक पॉल्नोमियल, you can frame, मतलब सम त प्रड़क्ट पता होन तपक्वाडिटिकेशन त्यार कर सकते हैं, की फार्मला दा, x2-sum of zeros, into x, प्लस प्रड़क्ट ओफ जीरोज, ठीक है जी, यह आप बचिके लिखांगे, x2-0 दा जोड, x2-0 दा, झूण, देखो देना अट दा कोश्चन है, if the sum and product of zeros, ओफ क्वाड् पोलिनोमियल, r minus 3 and 4, अपने पोलिनोमियल त्यार करने हाजी, देखो, सम मा पन देता, सम किना अपने कोल minus दे 3, प्रड़क्ट किना आजी अपने कोल 4, इकेशना की फामला से अपने कोल, x square minus sum of zeros into x plus product of zeros, प्रड़क्ट किना पहला फामला जाद करलो, अपने कोल बन गेराजी, x square minus sum किन अपने कोल minus दे 3 into x product किन अपने कोल 4 equation की बन गिया अपने कोल x square minus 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 की हो गया plus 3x plus 4 एक की आगी अपने कोल quadratic polynomial दो काती बोकपद अगला कोशन देखो जी if the two zeros of quadratic polynomials are 3 and 5 find the polynomial इव यह पोद्दिय करना zeros अपन दतिया ने sum नी दता अपनो zeros देतिया किने ने जी अपने कोल 3 to 5 पहला आपा sum ते product कड़ांगे देखो sum किन अपनोगा 3 plus 5 यह तिया आँ रखना जी किन अपने कोल 8 ठीक है product of zeros की अपने कोल multiplication कर लो किन अपने कोल 3 into 5 15 sum किन अपने कोल 8 product किन आगे 15 उस्तवाद फार्मल गाँ मांगे देखो कि में अपने कोल sum किन आगे सी 8 ते product किन आगे सी अपने कोल 15 फार्मल गाँ की सीगे x square minus sx plus p sum of zeros s मतलब p मतलब product of zeros a बन गे x square minus sum किन अपने कोल 8 8x plus product किन अपने कोल 15 ठीक है जी ए अपने कोल quadratic question त्यार होगी अगला देखो जी अगला वी इवदा 2 zeros of the quadratic polynomial 3 and 5 एता सेम है बच्चियो ए तुसी अपने आप कर लियो 2 zeros जेतिया अपनू अपना solve करना है ए question सेम है ठीक है जी ए शीट तुसी पूरी कर लियो Thank you Welcome my dear students अज अज अपन 10th क्लास दी शीट नंबर आठ करन जा रहे है जिनना बच्चे अज तक इस चैनलों सब्सक्राइब नहीं किता सब्सक्राइब कर दो रहे तान जेतानों मेरे न्यू अपडेट्स मिल दे रहे है फर्स्ट देखो Day 28 दा Find the number of zeros of quadratic polynomial अपने zeros करने हैं दो का थी बहुपदनी है सिफरां सिफरां राजे zeros मतलों X यह values values of X करने हैं आपना पहला क्लास दी पड़या होया यह अपना किमे कैक्लर कर दे हैं थोड़ा रमाइंड करो पहला आप पार आजे जी महां देखो आमने कोल आई केशना x square plus 6x plus 8 factor बनाओ गुना करके आपने कोल plus 8 आजान ते plus minus करके आपने कोल plus 6 बन जान हुँ देखो 8 दे factor की बन ने ये इकतान को 1 into 8 हो सकद फोर देखो 4 into 2 हो सकद 8 होर की 8 दे factor बन ने 2 into 4 सेम चीज आराजे हुँ देखो एदे विच्चोप o factor चाकना जीदा plus जा minus करके आपने कोल plus 6 बन जान देखो 4 ज़ टू एड़ करके आपने कोल plus 6 बन जानगे ये बन गे आपने कोल 4 plus 2 किन्ने बन गे plus 6 4 into 2 किन्ने बन गे आपने को प्लास दे 8 ये दे factor पैद्धा बन ने ये भी plus minus करके अपने गोल प्लस दे 6 आज़न multiply करके अपने को प्लस दे 8 आज़न हुन देखो x square प्लस first नी छेड़ना अपने last अली वैली नी छेड़नी जड़ी center वाली वैली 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 वा 6x ओधी था दे पुट करांगे अपपां की पुट करांगे 4x प्लस 2x 4 8 2 ते 8 दोनो 2 दे टेबल दे ओंदे ने ठीक है जी x नहीं है की common अपने कोल क्योंकि 8 नाल x नहीं है 2 1s आ 2 एतिकल एकस ही रह गया प्लस 2 4s आ 8 ठीक है जी अपने कोल बन गया है x प्लस 4 दूजय फेक्टर की बन गया है एकवर आप बन गया एकवर x नाल 2 एकवर बन गया जी आपने कोल x प्लस 2 किन्ने फेक्टर बन गया आपने कोल x प्लस 4 ते x प्लस 2 यह नो नोट कर लो अगे देखो आपने कोल फेक्टर बन गया है x प्लस 4 दुझ्या फ्यक्टर की बने हैं आपने कोल x प्लस 2 हुन अपने यह जीरोज करनी है याने जीरोज रख कड़न दे लई शिफरां कड़न दे लई अपने किदे ब्राबर रखांगे 0 दे ठीक है जी 1 और x प्लस 4 एनो इकल टू 0 रखलांगे अपने तुसरी अपने उपर नोट कर लगो अगला कोशन देखो find the zeros of the quadratic polynomial होन फिर अपने zeros find out करनी है याने देखो ते आनना अपने कितना करांगे एच विकेशन हैगे x square minus x minus 1 ठीक है जी देखो अपने फ्यक्टर बना नहीं है गुना करके अपने कोल किना बांजे minus x 12 आजान ठीक है जी ते अपने को plus minus करके जिदना कुशन है अपकी पालाने 1 minus 1 आजे बना आओ फ्यक्टर जी मैं 12 दे की बनंगे 12 into 1 ठीक है जी होर की बनंगे 6 into 2 होर की बनंगे अपने कोल 4 into 3 हुन इन्ना विच्चो ओ फ्यक्टर चको जीना प्लस जा मैंनस करके अपने कोल मैंनस दे 1 आजान निशानिये सेम होने चाहिए दियाने हुन देखो मैं की करूंगी minus 4 plus 3 minus 4 plus 3 plus minus minus किना आगे अपने कोल मैंनस दे 1 देखो मैंनस 4 नो जुद आप थ्री ना मल्टिप्लाइ करांगे ता किनने बनगे अपने कोल मैंनस दे 12 हुन आपने को की फैक्टर बनगे आपने को फैक्टर बन गे सी के एकस के चलो पहली नी छेड़नी लास्त नी चेड़नी सेंटच किया आगे से अपने कोल 4 X plus 3 X एहे दे फैक्टर बन गे सी सेम होत दे ये चो कॉमन कड़ो ते चो कॉमन कड़ो इनना दोना विच्छ देखो एकस कॉमन निकल गया एथिक रहा ठीक है जी, विच की रहा गया, 3 1s आ 3, 3 4s आ 12, x-4, आपने को बन गे x plus 3, दूसरा फेक्टर की बन गया, x-4, हुन आपने सेम इदे 0s करनी याने, जो 0 कर दे हुनने आपपा, तो एनू किदे ब्राभबर रखांगे आपपा, let x plus 3, x-4, एनू किदे ब्राभबर रखांगे आपपा, 0 दे ब्राभबर, ठीक है जी, एक और अपने कोल की आ जूगा, x plus 3 is equal to 0, एक और अपने कोल आ जूगा, x-4 equal to 0, x is equal to, plus दे 3 एदरा के, minus दे 3 बन गे, minus दे 4 एदरा के, plus दे 4 बन गे, आपने कोल सिफरा की नहीं आ गया, minus 3 दे 4, अगला कोशन देखो जी, अगला क आपने कोड्रेटिक पॉल्नोमियल दी, सेकिंड जीरो अपने, फाउंड आउट करनी है, एक ता तरीक यही है, जी में परकित्ता सिगा, ठीक है, फैक्टर बनाके, दो फैक्टर बनाके, पैक्सी वैलियूस करनी है, दो सिफरा अपने कोल निकल गया, सिखोई कोड्रेटिक polynomial एक तरीका रादे A ठीक है सुखा तरीका जह अपन वन सिफर गिवन होवी A याद रखियो मालो किसे polynomial दिया quadratic polynomial दिया दो सिफरा ने A ते B ठोकि दो values होन गी है एच फामला हुंदा अपने को sum of 0 दा sum of 0 दा फामला हुंदा minus coefficient of x बटा coefficient of x दा square minus coefficient of x upon coefficient of x दा square ठीक है जी में x दा coefficient निशानी नाल चक्क निया कित थे अपने कोल प्लस दे 7 मतलब एदी वीच सम of 0 दा फामला आगे अपने कोल minus coefficient of x minus 7 upon coefficient of x दा square किन आ अपने को एदन आर कुश्वन दा की पालांगे 1 मतलब A plus B दी value किन नी आगे अपने कोल minus 7 त्याना note करलो अगी देखो आपने कोल value आगे सिए दी A plus B is equal to minus 7 अपनों एक सिफर गीवन है minus 3 जा A दी value पुट करदो जा B दी value पुट करदो यह थे किन आगे है minus 3 plus B कि दे ब्राबर आगे आपने कोल minus 7 त्या B दी value आगे है अपने कोल minus 7 plus D 3 minus D 3 यह थे रागे plus D 3 बनगे त्या B दी value किन नी आगे है अपने कोल minus D 4 मतलब यह थे दूसरी चिफर किन नी आगे है अपने कोल minus D 4 ए दूसरा तरीक का है A सिगा sum of zeros अपा product of zeros भी यूज कर सकते है product of zeros भी मतलब सक्का दनी है product of zeros दा फार्मला हुंद अपने कोल जे product of zeros होवे product of zeros सिफरान दी गुना एदा फार्मला हुंद अपने कोल coefficient constant term यह हुंद अपने कोल constant term बटा coefficient of x दा square constant term upon coefficient upon coefficient of x दा square ठीक है जी पड़क्ट मतलब दो सिफरां पाए A ते B लतियां सीगियां ठीक है पड़क्ट ओफ zeros कॉस्ट एंट टर्म किनी अपने कोल 12 ठीक है जी कॉफिशंट ओफ एक्स दा स्केर किना अपने कोल 1 मतलब A इंटू B किना आगया अपने कोल 12 देखो अपने कोल आगया सीगा A इंटू B is equal to 12 एक्सिफर किनी सी अपने कोल minus दे 3 minus 3B is equal to 12 B किना आगया अपने कोल 12 upon minus दे 3 किना बन गया अपने कोल 4 ता दुझी सिफर किनी आगया अपने कोल minus दे 4 तुस्य एद्दा भी solve कर सकते अगला कोशन देखो एदे बिच भी देखो अपने कोल इक सीफर गीवना ठीक है किनी गीवना अपनू 9 अपना दूसरी सीफर क्याक्लड करनी है अपना सोखात रिकार यूज करांगे वोई sum of zeros वाला letter zeros अपने कोल ले ले लिए राजे letter zeros अपने ले ले लिए A ते B sum of zeros मतलब A plus B किनना अपने कोल minus coefficient of X minus 1 minus A देना आला मतलब minus दे 5 upon coefficient of X ता square किनना अपने कोल जी 1 एक सीफर अपन देती 9 एदा 9 plus B कि दे ब्राब्रा आगे minus minus plus plus दे 5 तर B दी वैली किनी आगी अपने कोल 5 minus 9 किनी बान गी अपने कोल है minus दे 4 मतलब दूजी सीफर किनी आगी अपने कोल minus दे 4